चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियोस की सूचना आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां दोस्तों, आपका स्वागत है। जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 24 अगस्त 2024 दिन शनिवार, भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि सुबह सात बजकर बावन मिनट तक रहेगी। इसके बाद षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अश्विनी नामक नक्षत्र शाम छह बजकर पांच मिनट तक रहेगा। इसके बाद भरणी नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट से दस बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मेष राशि में संचार करेगा और सूर्य सिंह राशि में रहेंगे। 24 अगस्त 2024 दिन शनिवार, आज आप विनम्र रहेंगे और दूसरों की निस्वार्थ सेवा करेंगे। दूसरों को संतुष्ट करने के लिए आप अपना समय, स्थान, पैसा और यहां तक कि अपना भोजन भी देंगे। लोग इसके लिए आपकी प्रशंसा करेंगे, लेकिन अपनी सीमाएं निर्धारित करें। अपने बच्चों पर भी ध्यान दें, उन्हें कोई संक्रमण हो सकता है। घर पर रहें और घर का स्वच्छ भोजन करें। अचानक कोई घरेलू समस्या उत्पन्न हो सकती है जो किसी नौकरी या दुर्घटना के कारण होगी या अस्थायी नुकसान होगा, क्योंकि जल्द ही भाग्य आपके साथ होगा। अपने दोस्त या भाई के साथ खाली समय का आनंद लें। नेटवर्क के अवसर पैदा होंगे जिससे आप अपने आकर्षण को दिखा सकते हैं। साझेदारी, सहयोग और कानूनी मामलों में न उलझें। साझेदारी, सहयोग और कानूनी मामलों में नए मुकाम या दिशा बदलें। आज कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके जीवन में परिवर्तन लाएगा। आपके नजदीकी लोग आपसे बहुत उम्मीदें लगाए हुए हैं। दुनिया को आज नजरअंदाज करें, गलतियों को आज नजरअंदाज करें। दांत का दर्द या पेट की तकलीफ आपके लिए आज परेशानी खड़ी कर सकती है, परंतु आराम करने के लिए अच्छे चिकित्सक की सलाह लेने में संकोच न करें। नया वित्तीय समझौता अंतिम रूप लेगा और धन आपकी ओर आएगा। अपने बच्चों को अपने उदार व्यवहार का अनुचित लाभ न उठाने दें। किसी से आंखें मिलने की संभावना है। आपकी साझेदारी आपकी नई योजनाओं और विचारों का समर्थन करेगी। दूसरों को सहमत करने की आपकी क्षमता आपको काफी लाभ पहुंचाएगी। नौकरी में जीवनसाथी से अच्छी बातचीत हो सकती है और आप महसूस करेंगे कि आप दोनों में कितना प्रेम है। अपने व्यक्तिगत कार्यों पर अधिक ध्यान दें।
थोड़ी सी सावधानी बरतने से कई चीजें अपने आप ही व्यवस्थित हो जाएंगी। कला क्षेत्र से जुड़े लोगों को बड़ा अवसर मिल सकता है। विद्यार्थियों को अनुकूल परिणाम मिलने से संतोष रहेगा। मन में किसी भी प्रकार की जिद न रखते हुए वर्तमान स्थिति को अपनाना सीखें। आर्थिक पक्ष मजबूत बनाने का अवसर मिलेगा। किसी भी व्यक्ति के साथ संबंध न बिगाड़ें, इस बात पर ध्यान दें। अपने व्यवहार में सुधार लाना आवश्यक है, लेकिन व्यक्तिगत दायरा भी बनाए रखना महत्वपूर्ण है। किसी भी व्यक्ति के साथ वित्तीय व्यवहार या अनुबंध करते समय लाभ और हानि दोनों पर ध्यान देना आवश्यक है। साथी का ध्यान आपसे अधिक अन्य बातों पर केंद्रित रहने के कारण मानसिक परेशानी हो सकती है। पेट संबंधित समस्या भी हो सकती है। आप ऊर्जा से भरे रहेंगे, लेकिन आपको अपनी ऊर्जा को सही कार्यों में लगाना होगा। यदि आपको किसी कार्य को लेकर कोई चिंता हो रही है तो वह भी दूर होगी। लेकिन शेयर बाजार से जुड़े लोग कोई जोखिम उठाने से बचें। नौकरी में कार्यरत लोगों पर काम का दबाव अधिक रहेगा, लेकिन फिर भी वे अपने कार्यों को समय पर पूरा कर लेंगे। अविवाहित लोगों के लिए आज कोई बेहतर रिश्ता भी आ सकता है। दिन के नकारात्मक पक्ष में सावधान रहने की आवश्यकता है। जल्दबाजी में लिया गया कोई भी निर्णय नुकसानदेह हो सकता है। भाइयों के साथ संबंध मधुर बनाए रखें। कभी-कभी आपका अहंकार और गुस्सा भी आपके कार्य बिगाड़ सकता है। बात करते हैं प्रेम जीवन की। वैवाहिक संबंधों में गलतफहमियों के कारण कुछ तकरार हो सकती है। ध्यान रखें कि घर की बातें बाहर ना जाएं। साथी के साथ लंबी ड्राइव पर जाएं और खरीदारी करें। दूसरों से प्रेम की अपेक्षा करने से पहले आपको खुद से प्रेम करना सीखना होगा। आज आपको यही बात स्पष्ट रूप से सीखनी है। यह समय आपके लिए अपने मन की आवाज सुनने और खुद को वह प्रेम और सम्मान देने का है जिसकी आप हकदार हैं। इसके बाद आपको प्रेम की तलाश में बाहर नहीं जाना पड़ेगा। आपके आत्मविश्वास और आत्मसम्मान के कारण अच्छे और सार्थक लोग खुद आपकी जिंदगी में आएंगे। आज आप समाज के बंधनों से मुक्त होकर अपने प्रेम को आजमाना चाहते हैं। अपने साथी के आकर्षण से भी आप बच नहीं पाएंगे। प्रेम जीवन से आप पूरी तरह संतुष्ट हैं और आपकी सफलता इसी बात का प्रतीक है। अचानक कोई घरेलू मुसीबत आपको प्रभावित नहीं करेगी। नए संबंध के लिए आज का दिन अच्छा है। आपके ग्रह गोचर बदल रहे हैं और यह बदलाव आपके दिन को रोमांचक बना देगा। अब बात करते हैं करियर की। रिश्तों में छेड़छाड़ और हंसी मजाक से आकर्षण कभी कम नहीं होगा। समूह, क्लब या समाज का हिस्सा बनना भी आपके करियर को नई दिशा देगा। आज के दिन महत्वपूर्ण निर्णय और करियर परिवर्तन के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन आय के नए साधन प्राप्त होंगे। आप किसी बड़े बदलाव को भी महसूस कर सकते हैं।
उन लोगों के साथ समय बिताना न भूलें जो आपके लिए धन का स्रोत हैं। याद रखें, अगर आप मेहनत करते हैं तो सफलता खुद आपका पीछा करेगी। आज आप अपने वित्तीय संबंधों में दुनिया की स्थिति में रहेंगे। आप अपने वित्तीय संबंधों में दुविधा की स्थिति में रहेंगे। विरोधाभासी ग्रहों के प्रभाव के कारण आपका मन अलग-अलग दिशाओं में भागेगा। आप महंगी खरीदारी के बारे में सोचेंगे, लेकिन अंतिम निर्णय लेने में आपको मुश्किल हो सकती है। इस तरह की दुविधा आपके निवेश में भी दिखाई देगी और यह आपके आसपास के लोगों को भी प्रभावित और असहज करेगी। व्यवसाय में इस समय कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। साझेदारी वाले व्यवसाय में पारदर्शिता बनाए रखें। मशीनरी और कारखानों जैसे व्यवसायों में लाभकारी समझौते मिल सकते हैं। प्रॉपर्टी के कामों में अधिक लाभ की उम्मीद न करें। भाई से विवाद और भाग्य में कमी आएगी। आय में सुधार रहेगा और कार्यस्थल पर कोई परेशानी नहीं होगी। बड़ी योजनाओं के पीछे अभी न जाएं तो बेहतर रहेगा। वेश के बारे में विचार न करें। शाम को नुकसान या चोरी होने की संभावना है। व्यापार उल्लेखनीय नहीं रहेगा। नौकरी में दबाव अधिक रहेगा और अनपेक्षित प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। प्रेमी साथी से विवाद होगा और वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव आएंगे। अब बात करते हैं सेहत की। आप किसी जटिल समस्या में फंसे हुए लगते हैं। आज आपकी आध्यात्मिक शांति भंग हो सकती है और कुछ पुरानी दर्दनाक यादें ताजा हो सकती हैं। अगर आपको कुछ समस्याएं सुलझाने के लिए काउंसलर की मदद लेनी पड़े तो लें। अपने सपनों पर ध्यान दें, शायद आपको अपने कुछ सवालों के जवाब मिल जाएं। आज ग्रहों की स्थिति आपको अपने भविष्य की सुरक्षा के बारे में विचार करने का संकेत दे रही है। बीमा जैसे विकल्पों पर विचार करना बेहतर होगा। ग्रहों का योग इस बात का संकेत दे रहा है कि आज ऑनलाइन खरीदारी या नए ई कॉमर्स वेंचर्स में रुचि लेना आपके लिए लाभकारी हो सकता है। आज का दिन आपको अपने पोषण और स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने का संकेत दे रहा है। सही भोजन और अच्छी आहार की आदतें आपके दिन को और सुखद बना सकती हैं। ग्रहों की स्थिति आपको नए व्यावसायिक अवसर प्राप्त कराने में सहायक हो सकती है। नए प्रोजेक्ट या वेंचर में आगे बढ़ने के लिए आज का दिन शुभ है। आज का दिन आपके लिए यात्रा संबंधी योग बना रहा है। जो लोग यात्रा या पर्यटन से जुड़े हुए हैं उन्हें नए अवसर मिल सकते हैं। ग्रहों की स्थिति आज आपको शेयर बाजार या अन्य निवेशों में ध्यान देने का संकेत दे रही है। समय अनुकूल है, इसलिए सोच समझकर निवेश करना लाभदायक हो सकता है।
आज का दिन उन लोगों के लिए सुखद है जो डिजिटल मार्केटिंग या ऑनलाइन प्रमोशन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। आपके नए कैंपेन सफलता की ओर अग्रसर हो सकते हैं। आज का दिन आपको अपने फिटनेस रूटीन में नए प्रयोग करने का योग दे रहा है। यदि आप नया व्यायाम या फिटनेस रिजीम अपनाते हैं तो इसका आपको अच्छा परिणाम मिल सकता है। ग्रहों की स्थिति आपके व्यक्तिगत वित्त को सुधारने के योग बना रही है। आज आप अपने बचत या खर्च के तरीके में सुधार करने के लिए प्रेरित हो सकते हैं। आज का दिन नए उद्यम या एंटरप्रेन्योरशिप की ओर पहला कदम बढ़ाने के लिए अनुकूल है। ग्रहों का साथ आपके नए बिजनेस वेंचर में सफलता प्राप्त करने में मददगार हो सकता है। आज का उपाय, काले कुत्ते या काली गाय को रोटी खिलाएं, तेल का दान करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।